राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का hema ke vrat katha upay channel में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम खास निशानी, खास लक्षण की बात करने वाले हैं, क्योंकि इसमें आज हम बताने वाले हैं कि आप पेट और कमर से, जी हाँ, गर्भवती महिला की पेट और कमर से आप कैसे पता कर सकते हैं आसानी से। बिल्कुल दोस्तों, लड़का है या लड़की, इस तरीके से आप अंदाज़ा लगाते हैं तो उसको आप पता कर सकते हैं बहुत ही इजीली तरीके से। दोस्तों पेट और कमर से कैसे पता करना है, इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में बेल आइकन बटन को प्रेस करें मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। दोस्तों पेट में किस महीने से दर्द होता है, कमर में किस महीने से दर्द होता है बेटा होने के टाइम पर, तो दोस्तों हमारा बताने का मकसद सिर्फ और सिर्फ आपकी जिज्ञासा और उत्सुकता को कम करने का है। बाकी हमारा कोई भी बेटा बेटी में भेदभाव करना नहीं है, ना ही ऐसी चीज़ों को हम बढ़ावा देते हैं, जैसे कि हर वीडियो में हम आपको यही बोलते हैं। तो दोस्तों हमारी वीडियो को सिर्फ और सिर्फ आप अपनी जिज्ञासा को शांत करने के लिए देख सकते हैं। तो आइए दोस्तों जान लेते हैं इस लक्षण के बारे में। दोस्तों अगर आपके पेट में दर्द होता है, अगर आपके पेट में दर्द होता है और नीचे की साइड होता है, नाभि से नीचे की साइड, अब ये कौन से महीने से होता है, ये आपको पाँचवें महीने से, छठवें महीने से, यानी कि पाँच या छठवें महीने से आपको होना शुरू हो जाए। किसी किसी को ये पाँच महीने पे भी होता है, किसी किसी को ये छः महीने पे भी होता है। तो दोस्तों नाभि के नीचे आपको अगर पाँचवें महीने से ही दर्द नौ महीने तक बना रहता है और हल्का हल्का दर्द होता ही रहता है, तो दोस्तों ऐसा माना जाता है कि ये बेटा होने की निशानी मानी जाती है। दूसरा दोस्तों, अगर आपका पेट या आपके सातवें महीने से दर्द हो रहा है, कई महिलाओं का क्या होता है कि बच्चे का जब विकास बढ़ता है तो इस पेट पर थोड़ा भार जो होता है नीचे की साइड होता है, तो पेट पर काफ़ी जोर पड़ता है, प्रेशर पड़ता है। तो किसी किसी के ये आठ सात महीने से, यानी कि सातवें महीने से ज़्यादा होने लग जाता है, तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। अब आप कमर से कैसे जान सकते हैं? कई महिलाओं का कहना हमारी कमर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है। तो दोस्तों कमर में दर्द रहता है, मेरे भी रहा था, तो मैंने एक बेबी बॉय को ही जन्म दिया था। तो दोस्तों मेरे ये छठवें महीने से हुआ था कमर में दर्द और पूरे नौ महीने तक ही रहा था। जब तक बेबी बॉय नहीं हो गया था तब तक दर्द बंद नहीं हुआ था। दोस्तों अगर आपके भी छठवें महीने से आपकी कमर में दर्द रहता है, दर्द बना ही रहता है, या फिर किसी किसी को ये थर्ड मंथ से भी हो जाता है, क्योंकि ऐसा कई गर्भवती महिलाओं का कहना है। तो दोस्तों अगर आपको थर्ड मंथ से ही ये दर्द शुरू है कमर में, तो ये भी एक लड़का होने का लक्षण माना जाता है। और किसी किसी को ये सातवें महीने से शुरू होता है। दोस्तों अगर आपके ये लक्षण दिखता है तो ये भी लड़का होने का माना जाता है। वो इस वजह से कि हर गर्भवती महिला के अलग अलग सिम्टम्स दिखाई देते हैं, हार्मोन्स की वजह से चेंज होता रहता है। जय श्री कृष्णा।